Hello friends, welcome back to my channel. मेरे चैनल Resolving Tech में आप सभी का स्वागत है. तो friends, today's video is all about Aabha Card. क्या होता है ये Aabha Card? और किसलिए यूज होता है? जानेंगे इस वीडियो में. उससे पहले, आप अगर मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज पेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें. So let's start the video. Friends, आपको पता ही होगा कि September 2021 में हमारे इंडियन गौर्वर्मेंट ने एक मिशन लाँच किया था, जिसका नाम था आयुशमान भारत Digital Health Mission. ये मिशन को स्टार्ट करने की पीछे एक बहुत ही अच्छा ममर्च सक्त था, और वो ये था कि हमारे इंडिया में जितने भी पेशन्ट अपना कोई भी इलाज करा रहे हैं, या कोई भी मेडिकल सर्विस ले रहे हैं, तो उनसे related सारे information and data को एक जगहां पर digitally store किया जा सके और access भी किया जा सके. दोस्तों, इसके साथ ही हमारी Ministry of Health and Family Welfare, Government of India यानि कि स्वास्त मंत्राले ने एक कार्ट लाँच किया, आभा कार्ट के नाम से, जिसका फुल फॉर्म होता है आयुशमान भारत Health Account Card. इस आभा कार्ट में आपको 14 डिजिट की एक यूनिक ID नंबर प्रोवाइट की जाती है, जिसकी हेल्प से आपकी सारी medical related information रिटरीव की जा सकती है. आभा कार्ट बेसिकली एक Health Card होता है, जो की देखने में नॉर्मली किसी आधार कार्ट या Pen Card की तरह ही दिखता है. इस आभा कार्ट को बनवाने वाले की कुछ important information इसमें save होती है, जैसे की उसका नाम, उसकी date of birth, gender and mobile number. उसकी एक photograph इस कार्ट पे लगी होती है और एक QR code प्रिंट होता है, जिसे scan करके उस कार्ट से related सारी information gather की जा सकती है. तो friends, अब बात करते हैं कि इस कार्ट को हम कहां और कैसे use कर सकते हैं. तो friends, जब भी आप hospital visit करते हैं, आपको अपने पास कुछ important document रखने होते हैं, जैसे कि आपका appointment letter, आपने कोई test करवाया है, तो उसकी reports, या आपने कुछ medicines ली हैं, तो उसकी prescription और slips, etc. अगर आप गलती से कोई paper miss कर देते हैं या भूल जाते हैं, तो फिर आपको काफी problem face करनी पर सकती हैं. तो अगर हम इतने सारे papers के replacement में सिर्फ एक आभा कार्ड बनवा लेते हैं, तो हमारे हर वक्त अपने साथ इतने सारे papers रखने की जरूरत खतम हो जाती हैं. क्योंकि हमारी सारी health related information इस card में secure होती हैं, और आपको अपने साथ कोई भी other papers carry करनी की जरूरत नहीं होती हैं, क्योंकि सारा काम इसी card से चल जाता है. दोस्तों, इस card के अंदर आपको आपके health से related सारे information मिल जाती है, जैसे कि अगर कभी आपको कोई विमारी थी, तो वो क्या थी, आपने किस hospital से, किस doctor से उसका इलाज करवाया, कितने time के लिए वो इलाज चरा, आपके क्या-क्या test करवाए गया, आपको कौन सी medicines दी गई गई कभी भी कर सकते हैं, जब भी आपको उसकी need हो, so friends, this is all about abha card, and I hope, now you understand कि abha card क्या होता है, और हमें कहां और कैसे use करना होता है, अगर आपको video informative लगी हो, तो please video को like और channel को subscribe जरूर करें, और अपने दोस्तों के साथ भी ये information share करें, हम मिलते हैं next video में, till then take care, thanks for watching, कि लोई करें, औरा हमे, नपस्तों हैं, तरा चृर करें, क्याना हमें एता हैं, और आपको लुदयां, ब